जब स्टेज में ग्लेमर आ रहा है तो टेलन का क्या काम कॉमेडी सरकस में गंगुबाई का किर्दार निखाने वाली आफ्रेज सलोनी देनी ने घर घर में अपनी एक अलग पहचान बनाई थी गोलु मोलु सी वो लर्की आज भी लोगों को याद है लेकिन अब वो गोलु मोलु नहीं बलकि ग्लैमरस हो गई है सलोनी ने अपनी इस्ट अकाउन की जरीए फैंस के साथ एक विडियो शेयर किया है टीबी पर दिखने वाली छोड़ी सी बच्ची अब इतनी सुन्दर हो गई है कि उनका ट्रांसपॉर्मेशन देखने लाइक है इस विडियो ने अक्रिस ने अपनी तीन साल की चर्णी को दिखाया है यानि लॉकडाउन से लेकर अब तक में उनके अंदर जो बदलाव हुए है उसे उन्होंने शेयर किया है सलोने ने साल 22 में पहले कोवीड-19 महामारी से लेकर अब तक यानि साल 22-23 तक में 22 किलो वजन भटा लिया है एक इंटर्वियू के दोरान उन्होंने बताया है मेरी वेट 80 किलो के आसपास थे इसलिए मैंने तैकियर लिया था कि अब बजन भटानी का समय आ गया है मैं इस तरह बजन गम करना चाहती थी कि जिससे में फिट और हेल्दी रहू मैंने डाइट फॉलो की और रोज एक्सिसाइस किया अब मेरा वेट 58 किलो के आसपास है लॉग डाउन ने उज़े बजन भटाने के लिए मजबूत किया गंगु बाई यानि सलोनी अब काफी बरी हो गई है वो 20 साल की है और शोशल वीडिया पर अक्सर अपनी ग्लामरस तस्वीरे शेयर करती रहती है सलोनी ने 7 साल की उमर से ही आक्टिंग और टीवी शोज शुरू किये थे सलोनी ने शोज के लावा कई मिराथी फिल्मों में भी काम किया है सलोनी कॉमिडे शोज छोटी मिया और बड़ी मिया की विनर भी रह चुकी है पिछले काफी समय से आक्टिंग फिल्मी परदे से दूर है फिलाल आप लोगों को गंगुबाई यानि सलोनी की ये ट्रांसफर्मेशन कैसे लगी हमें कमेंट करके जरूर बताए कर दो तो